नमस्कार दोस्तों, आज जिस टॉपिक के ऊपर वीडियो बनाने वाला हूं दोस्तों वो बहुत ही क्विक होने वाला है और इसके ऊपर वीडियो बनाने की इसलिए आवश्यकता है, पैनिक मचा हुआ है निवेशकों के बीच में। वो निवेशक जो आप कह सकते हैं निवेशित हैं गेमिंग स्टॉक्स में, आज बहुत बुरी माल झेल रहे हैं। और इस दोस्तों इस चीज़ से एक चीज़ साबित होती है कि जब भी, चाहे वो न्यू एज टेक हो, चाहे वो ऐसे स्टॉक्स हों जहाँ पे उतनी क्लैरिटी नहीं होती है, ठीक है, जहाँ पे एक खतरा बना रहता है सरकार के द्वारा कुछ भी नेगेटिव आप कह सकते हैं, ऑर्डर लेने का या कैसे कुछ फैसले लेने के, कितना बुरा हो सकता है वो किसी कंपनी के लिए या किसी स्टॉक के निवेशकों के लिए। आज इस स्टॉक कह सकते हैं पूरे के पूरे सेक्टर ने दिखा है। क्या सरकार ने सिर्फ एक टैक्स के थ्रू, जो कि आपको आपके स्क्रीन में दिख रहा है 28% जीएसटी, पूरी की पूरी एक Industry को बर्बाद कर दिया है। तो उसी के बारे में जानने की कोशिश करेंगे आर्टिकल के थ्रू। देखिए, और मैं ऐसे ही वीडियोस बताऊं तो बनाता रहता हूं दोस्तों। और ये जो टॉपिक था ये मेरे एक सीरियस इन्वेस्टर ग्रुप के एक मेंबर ने निवे-, या कह सकते हैं आपको कमेंट किया था कि इस टॉपिक के ऊपर एक छोटा सा वीडियो बना दीजिए, ठीक है। तो मुझे लगा, और बहुत सारे कमेंट्स थे तो मुझे लगा इसमें बनाना चाहिए। आप देखिए, online gaming stock crash, online only sellers in Delta Corp as 28% GST bites. पूरी की पूरी Industry एक साथ सामने आई है कि आपने ये क्या कर दिया है, सालों की मेहनत को आपने मिट्टी में मिला दिया है, मटिया मीट कर दिया है। लिटरली में कुछ ऐसे ही वर्ड्स यूज़ किए जा रहे हैं Industry एक्सपर्ट के द्वारा। और आप देखिए, सबसे बड़ी मार पड़ी है डेल्टा कॉर्प को, क्योंकि देखिए सबसे नेगेटिव असर भी डेल्टा कॉर्प में बनेगा। 80% रेवेन्यू के आसपास आती है डेल्टा कॉर्प की इस सेक्टर के थ्रू, ठीक है। हम नीचे चल के देखेंगे तो आप देखिए, shares of Nazara Technology, Delta Corp, Zensar Technology and OnMobile Global tumbled 1 to 10% on 12th of July. आज के दिन की बात हो रही है दोस्तों। After GST Council decided that online gaming, casinos and horse racing will be taxed at 28%. Can you tell me? 28% यानी आप एक रुपए कमाएंगे, 28 पैसा आप दे देंगे भैया सरकार को। और देखिए, मुझसे पर्सनली पूछेंगे ना तो मुझे डेल्टा कॉर्प तो इट्स ओके, मुझे जेंसा टेक उतना ज़्यादा थ्रेट में नहीं दिखता है और ना ही नज़ारा टेक्नोलॉजी। हाँ होगा बट उतनी ज़्यादा, क्योंकि देखिए मुझे ऐसा लगता है कि सरकार शायद, शायद जो गेम है दोस्तों, देखिए गैम्बल, जुआ एक अलग चीज़ होती है, गेम अलग चीज़ होती है। गेमिंग को इससे अलग रखे शायद आने वाले कुछ समय में, ठीक है। आप देखिए, Delta Corp share hit 10% lower circuit 222.1 फाइव। नज़ारा टेक भी छः परसेंट टूटा है, क्योंकि अभी तो दोस्तों यही चीज़ है जो सरकार रिपोर्ट निकाली उसके हिसाब से नज़ारा टेक को भी प्रॉब्लम होगी, बट मैं कर रहा हूँ कि शायद इतना जो बैकलैश मिल रहा है उसके बाद चीज़ें थोड़ी हद तक ठीक हो। While OnMobile Global fell five percent, Zensar Technology से तो खैर रिकवर हो चुका है दोस्तों, ठीक है, बट रिकवर सून आफ्टर। देखिए, the group of minister on July 11 decided to levy 20% GST on the full value of online gaming. अब आप समझिएगा, वर्ड देखिएगा ना, full value of online gaming, जो हॉर्स रेसिंग करते हैं दोस्तों, कसिनो में जो जुआ खेलते हैं, with no distinction between games of skill and chance in the fifteenth council, यानी कोई भी गेम होगा उसमें आपको टैक्स लगेगा अट्ठाईस परसेंट। पूरी की पूरी की Industry दोस्तों आप सोच भी नहीं सकते। और देखिए मैं आपको बता दूं, आम आदमी को कोई मतलब नहीं होगा, वो फिर भी खेलेगा, उसे ये भी पता नहीं चलेगा कि वो जो कमा रहा है ना कहीं ज़्यादा वो सब सब टैक्स दे दे रहा है। और मुझे देखिए, मुझे पर्सनली लगता है कि जितने भी जुए वाले गेम्स हैं दोस्तों, जो भी गैम्बलिंग गेम्स है, उस पर तो सरकार को मुझे लगता है भले ही I think thirty thirty five percent तक भी टैक्स लगा सकते हैं, बट देखिए गेमिंग एक अलग Industry है। आप साउथ कोरिया, आप जापान, यहाँ जाके देखिए गेमिंग ने कितना रेवेन्यू जनरेट करके दिया है अपने देश को। मुझे ये लगता है कि भारत जो भी गेमिंग Industry में आगे बढ़ रहा था उसके लिए ये बहुत बड़ा झटका है। मुझे ये पर्सनली लगता है सरकार को गेमिंग में, सिर्फ गेमिंग की बात कर रहा हूं मैं, थोड़ा सा एक बार और सोचना चाहिए। मुझे नहीं समझ में आ रहा ऐसा क्यों किया गया है। प्लीज़ इस चीज़ को लेकर के मुझे भी लगता है सरकार को इन गेमिंग फ्रंट कुछ अलग नियम बनाने चाहिए, ठीक है। आप देखें, currently online betting and gambling attract 28% GST irrespective of whether it is a game of skill and chance. Other game attract 18%, ठीक है, और अदर गेम जो था वो 18% करता था। Now this comes at a time when online gaming business were on the road to recovery with the formulation of self-regulatory body. देखिए अभी क्या हुआ ना, ऑनलाइन गेमिंग बिजनेस है अब रिकवरी मोड में आ रहा था कि उन्होंने एक सेल्फ रेगुलेटरी बॉडी बनाई थी and lifting ban on Battleground Mobile India, ठीक है, और बैटल ग्राउंड मोबाइल इंडिया का जो बैन था वो हटा दिया गया था, ठीक। तो उसके बाद चीज़ें ये हो रही हैं, ठीक। क्योंकि देखिए कई लोगों का ये मानना रहेगा कि भाई समय बर्बाद होता है, ये होता है, वो होता है, लेकिन देखिए इससे आप टैक्स तो नहीं लगा सकते ना, आपको खुद भी तो कुछ करना पड़ेगा। आप अगर हर चीज़ सोचेंगे ये प्रॉब्लम ये प्रॉब्लम है, आपको एज अ पर्सन खुद भी ये तमाम चीज़ों में प्लीज़ देखना देखना पड़ेगा। और देखिए जो मैं बात कह रहा था, will wipe out entire industry से online gaming company after GST 28%, मैं यही बात कह रहा हूं, आप पूरी की पूरी की Industry को तबाह कर दिए हैं सिर्फ एक टैक्स के थ्रू, ठीक है। आप अगर आगे पाएंगे तो आप देखेंगे नाजारा टेक ने क्या कहा है, उन्होंने क्लैरिफाइड किया है once the tax is implemented it will apply only to the skill based real money gaming segment of its business. ठीक है, वो जो रियल मनी गेमिंग सेगमेंट है दोस्तों और जो कंट्रीब्यूशन है नज़ारा टेक का इस सेगमेंट में, वो आप कह सकते हैं ट्वेंटी सिर्फ पाँच दशमलव दो परसेंट था और इसीलिए नज़ारा टेक में उतना कुछ असर नहीं पड़ा है दोस्तों। ठीक है, डेल्टा कॉर्प जैसे मैंने पहले बताया अस्सी परसेंट का ग्रॉस इनकम दोस्तों इसी गेमिंग ऑपरेशंस के थ्रू आता है और पंद्रह परसेंट ऑनलाइन स्किल गेमिंग के ऑपरेशन, यानी आपने तो पूरी डेल्टा कॉर्प की पूरी की पूरी जो कह सकते हैं बिजनेस है उसी में एक प्रश्न चिन्ह लगा दिया है। ठीक है, आगे आप देखें Zensar Technologies I T has established a dedicated gaming testing center of excellence to support gaming companies achieving their testing and development goal with enhanced efficiency and speed. ठीक है, और भैया ऑनलाइन गेम मोबाइल जो कि इंडियन टेलीकम्युनिकेशन कंपनी है, ये रेंज ऑफ प्रोडक्ट देती है जिसमें गेम, वीडियो, टोन्स, कंटेंट्स ये आती है, has only one operation operating segment. ठीक है, तो यही कारण है दोस्तों कि सबसे बड़ा प्रॉब्लम किसको हो रहा है भाई, सबसे बड़ा प्रॉब्लम हो रहा है आप कह सकते हैं डेल्टा कॉर्प को। आगे आप देखिए भाई द जो बैकलैश क्या आ रहा है, तो देखिए द डिसीजन जो अट्ठाईस परसेंट जीएसटी का लगाया गया है ये टेरिबल है और गेमिंग Industry में कह सकते हैं बहुत बहुत बड़ा झटका है और ये सिर्फ और सिर्फ ये प्रूव करेगा अनफेवरेबल जो मोस्ट ऑफ स्टार्टअप इस Industry में आने वाले हैं। और देखिए ये तो बात मैं हंड्रेड परसेंट मानता हूँ, अगर आप अट्ठाईस परसेंट भैया पैसे ही देने लग जाएंगे तो आप क्या ही कमा लेंगे। ठीक है, आगे है ना startups in the online gaming industry will not be able to survive this high taxation, said Joy Bhattacharya, जो कि डायरेक्टर जनरल फेडरेशन है इंडियन फैंटेसी स्पोर्ट की। उन्होंने ये भी कहा कि ये एक इलीगल ऑपरेशन दोस्तों, जो इलीगल ऑपरेशन है भारत के बाहर के जो इलीगल जो, अ, कह सकते हैं गेमिंग और ऐप्स हैं। और देखिए ये वही बात हो रही है, जब सरकार ने सिगरेट्स में टैक्स को एक तरफा ज़्यादा लगा दिया था तब उसके Industry वाले भी कह रहे थे कि भाई देखिए अगर आपका मकसद टैक्स बनाना है तो आप इस पर कामयाब नहीं होंगे, क्योंकि अब इलीगल जो टैक्स है, माफ़ कीजिएगा, जो इलीगल सिगरेट्स है वो बाजार में आएंगी और जो आप टैक्स कमाना चाहते हो उससे कहीं ज़्यादा आपको नुकसान होगा। और वही बात ये कह रहे हैं कि भाई जो आउटसाइड द कंट्री है ये इससे बेनिफिट होंगी फ्रॉम हाई टैक्सेशन और लॉट ऑफ कंज्यूम दोस्तों उसी फॉरेन प्लेयर ऑनलाइन गेमिंग के ऊपर चले जाएंगे। यहाँ तक कि रोलैंड लैंडर्स जो कि सीईओ है दोस्तों ऑल इंडिया गेमिंग फेडरेशन के, उनके हिसाब से ये वन साइड फैसला लिया गया है और from high taxation will be the, जिससे इलीगल बैटिंग और गेमिंग Industry को बहुत बढ़ावा मिलेगा। उन्होंने ये भी कहा है कि startup industry had huge hopes और receiving a lower GST rate and this twenty eight percent rate on non online gaming taxes back many years. और यही कह रहे हैं कि भैया ये जो अट्ठाईस परसेंट आपने लगाया है ना, उसने हमें बहुत बहुत साल पीछे ढकेल दिया है। ठीक है, तो ओवरऑल ये एक बहुत बड़ा झटका है दोस्तों और देखना ही होगा सरकार इससे कैसे निपटती है, सरकार इससे आप कह सकते हैं क्या कोई, अ, कह सकते हैं रीडिसीजन लेती है, ये हमको देखना पड़ेगा। लेकिन फॉर मी, मेरे हिसाब से ये वाकई में एक बहुत बहुत बड़ा झटका है, पूरी की पूरी Industry दोस्तों बैठ जाएगी इससे। ठीक है, तो एक दोस्तों ये छोटा सा एनालिसिस करना था क्योंकि बहुत ज़्यादा पैनिक है, मुझे लगा इसके ऊपर छोटा सा वीडियो बनाना चाहिए। और दोस्तों अगर आपको एक छोटी सी वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो को लाइक करके चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा। ये इस वीडियो का अंत है। जय हिंद।